हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Kajal Sharma classes YouTube channel में। आज की वीडियो में जो टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं वो है intelligence Test, जिसको हिंदी में बुद्धि परीक्षण भी कहा जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं intelligence Test के बारे में। सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन जानेंगे कि इंटेलिजेंस वर्ड का मीनिंग क्या होता है। So the term intelligence is the combination of two Latin words. दो लैटिन वर्ड्स का कॉम्बिनेशन है इंटेलिजेंस वर्ड। फर्स्ट वर्ड है इंटर, जिसका मतलब होता है बिटवीन यानी कि मध्य। सेकेंड वर्ड है लार्ज, जिसका मतलब होता है टू चूज यानी कि किसी को चुनना। तो इस तरह से इंटेलिजेंस का मीन्स हुआ टू चूज बिटवीन, यानी कि किसी दो चीज़ में से किसी एक को चुनना, वो कहलाता है इंटेलिजेंस। जहाँ पर आप क्या करते हो, जो ज़्यादा इंटेलिजेंट होता है, जिस चीज़ की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी होती है, आप उसको चूज़ करते हो, तो ये है इंटेलिजेंस। यहाँ पर हम हिंदी में भी देखेंगे, बुद्धि यह जानने की कुंजी प्रदान करती है कि व्यक्ति एक दूसरे से कैसे भिन्न है। यानी बुद्धि के द्वारा हम क्या देखते हैं कि एक दूसरे से व्यक्ति भिन्न कैसे है और वे दुनिया को किस प्रकार समझते हैं। बुद्धि मनोविज्ञान की सबसे व्यापक रूप से उपयोग की जाने वाली एवं भावात्मक रूप से प्रेरित अवधारणा कहलाती है या अवधारणा है। तो ये था इंट्रोडक्शन या मीनिंग आप बोल सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पर आप देखोगे डेफिनेशन बुद्धि की या फिर इंटेलिजेंस की। फ्लाइन के अनुसार यह अमूर्त रूप से सोचने और अनुभव से तुरंत सीखने की क्षमता है। यानी कि बुद्धि से क्या होता है, हम सोच पाते हैं और एक्सपीरियंस कर पाते हैं, जिससे हम शीघ्रता से सीख जाते हैं। एक अलग से डेफिनेशन दी है बिने के through. Intelligence is a goal directive behaviour, यानी कि एक लक्ष्य निर्धारित बिहेवियर क्या कहलाता है, इंटेलिजेंस कहलाता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे जो हमारा मेन टॉपिक है, that is intelligence Test या फिर बुद्धि परीक्षण। इसे प-, इसको करने से पहले हमने बुद्धि के बारे में जाना, समझा कि बुद्धि होती क्या है और उसकी डेफिनेशन क्या है। सो, जो intelligence Test है, किसी व्यक्ति की मानसिक क्षमताओं को मापने के लिए डिज़ाइन किया गया टेस्ट क्या कहलाता है, intelligence Test. यानी जहाँ पर आप बच्चे की मेंटल जो उसकी कैपेबिलिटीज़ होती है, कैपेसिटीज़ होती है, उसका मेजरमेंट करने के लिए, मानसिक क्षमताओं को मापने के लिए जिस टेस्ट का आप इस्तेमाल करते हो उसको intelligence Test कहा जाता है। फ्रांस वैज्ञानिक अल्फ्रेड बिने को बुद्धि परीक्षण निर्माण आंदोलन का जनक माना जाता है। यानी कि सबसे पहले अगर हम बात करें फादर ऑफ intelligence Test की, तो वो कौन थे, फ्रांस के वैज्ञानिक थे अल्फ्रेड बिने। लेकिन सर्वप्रथम सन 1912 में 1912 में एक जर्मन वैज्ञानिक हुए हैं जिनका नाम है विलियम स्टर्न। उन्होंने सबसे पहले आईक्यू शब्द का प्रयोग किया था। यहाँ पर देखिए दोनों ही बात डिफरेंट बोली गई है, यानी जो बुद्धि के फादर बोले जाते हैं कि सबसे पहले बुद्धि के जो बुद्धि का टेस्ट आया था, बुद्धि परीक्षण था, उसका निर्माण करने वाले कौन थे? अल्फ्रेड बिने। लेकिन अगर ये पूछा जाए कि आईक्यू शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया, तो वो थे विलियम स्टर्न। सन 1916 में आईक्यू का विचार स्टैनफोर्ड बिने टेस्ट में प्रयुक्त किया गया, यानी आईक्यू का एक फॉर्मूला दिया गया था 1916 में, जिस फॉर्मूले को स्टैनफोर्ड बिने टेस्ट में प्रयुक्त किया गया था। यानी कई सारे टेस्ट हुए हैं इंटेलिजेंस के जहां पर यह फॉर्मूला अप्लाई करके देखा गया था। तो वो फॉर्मूला क्या है? इंटेलिजेंट क्वेश्चन, जो आईक्यू की फुल फॉर्म होती है इंटेलिजेंट क्वेश्चन। तो हम आईक्यू कैसे निकालते हैं, यानी किसी व्यक्ति का जो माइंड लेवल है, मेंटल लेवल है, वो कितना है, तो उसको निकालने के लिए एक फॉर्मूला है यहाँ पर। सबसे पहले होती है मेंटल एज, देन होती है chronological age multiply by hundred. यानी कि यहाँ क्या होता है, मेंटल एज का मतलब है कि बच्चे की जो दिमाग के अकॉर्डिंग जो एज है वो यहाँ पर हम लेते हैं। क्रोनोलॉजिकल एज यानी बच्चा रियल में कितनी एज का है। कई बार देखिए क्या होता है कि बच्चा मान लीजिए आपका चौदह साल का है, फोर्टीन ईयर्स का है, वो उसकी क्रोनोलॉजिकल एज है, लेकिन उस बच्चे का जो माइंड है वो आठ साल का है, तो वो उसकी मेंटल एज कहलाएगी। तो इस तरह से आईक्यू टेस्ट या फिर आईक्यू फॉर्मूला होता है। नेक्स्ट आप यहाँ पर देखोगे intelligence Test को टू पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है एंड उन टू पार्ट्स को भी अलग से टू सब पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। तो जो intelligence Test है वो टू Types का होता है। फर्स्ट है individual test, यानी जहाँ पर हम बच्चे का अलग से टेस्ट लेते हैं, individual test लेते हैं, जिसको हिंदी में व्यक्तिगत परीक्षण कहा जाता है। सेकंड है ग्रुप टेस्ट, यानी सामूहिक परीक्षण। अब इन दोनों ही परीक्षणों के अलग-अलग उप परीक्षण हैं, यानी दोनों ही टेस्ट के सब टेस्ट हैं। individual test के मीडियम देखिए, हम वर्बल टेस्ट भी ले सकते हैं, यानी कि भाषिक टेस्ट भी ले सकते हैं और नॉन वर्बल टेस्ट भी ले सकते हैं। नॉन वर्बल मतलब जो पढ़ा लिखा नहीं है या किसी को भाषा समझ में नहीं आती, तो उसका टेस्ट हम परफॉर्मेंस के थ्रू या फिर नॉन वर्बल बिना बोले ले सकते हैं। सेम ग्रुप टेस्ट में भी होता है, जब आप ग्रुप का भी टेस्ट लोगे तो अगेन आप वर्बल का भी यूज़ कर सकते हो, नॉन वर्बल या फिर परफॉर्मेंस का भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये थे two types of test, then उसको अलग से टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। तो one by one individual test and group test को समझते हैं।
individual test में आप देखेंगे यहाँ पर individual test होता क्या है, जिसको व्यक्तिगत परीक्षण कहते हैं। व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण वे परीक्षण है जो एक समय में एक व्यक्ति का परीक्षण लेता है। इंडिविजुअल का मतलब क्या होता है, सिर्फ आप एक टाइम में एक ही बच्चे का परीक्षण लोगे, टेस्ट लोगे। यह मौखिक व अमौखिक दोनों तरह का हो सकता है, यानी कि आप वर्बली भी ले सकते हो इंडिविजुअल का टेस्ट और परफॉर्मेंस के थ्रू भी ले सकते हो। और इसकी विशेषता क्या है कि यह कम उम्र के बालकों पर बेहतर ढंग से लागू होता है, यानी जो छोटे बच्चे होते हैं, कम उम्र के बच्चे होते हैं, आप उनका एक एक करके ही यानी इंडिविजुअली ही टेस्ट लेते हो। individual test को भी टू पार्ट्स में डिवाइड किया है, वर्बल और नॉन वर्बल। वर्बल यानी जहाँ पर आप भाषा का प्रयोग करते हैं, और नॉन वर्बल का मतलब होता है जहाँ पर आप भाषा का प्रयोग ना कर कर किसी क्रिया का, किसी एक्शन का, या बोले तो हम परफॉर्मेंस का यूज़ करते हैं। यहाँ पर कुछ टेस्ट के नाम दिए हैं जो इम्पोर्टेंट या फेमस टेस्ट है। वैसे तो कई सारे टेस्ट होते हैं, वर्बल के भी, नॉन वर्बल के भी। आप चाहो तो अपने अकॉर्डिंग भी लिख सकते हो, बाकी मैंने यहाँ कोशिश की है जो अकॉर्डिंग टू you know जो जल्दी इजी से याद हो सके वो मैंने यहाँ पर एग्जांपल लेने की कोशिश की है। तो यहाँ पर जो फर्स्ट एग्जांपल है इंडिविजुअल वर्बल टेस्ट का, वो है बिने साइमन टेस्ट, जिसमें 30 कार्य डिवाइड किए गए थे टेस्ट लेने के। Then है Stanford Binet test, Terman Merrill revision test. And हम बात करें इंडिविजुअल नॉन वर्बल टेस्ट में form based test, Merrill Palmer test and Baker व लेलैंड टेस्ट। तो ये टेस्टों के नाम हैं कुछ इंपॉर्टेंट जिनको आप मेंशन कर सकते हो। नेक्स्ट है सामूहिक बुद्धि परीक्षण यानी कि group intelligence Test. अब ये भी टू पार्ट्स का पार्ट्स में डिवाइड होता है, वर्बल में भी और नॉन वर्बल में भी। सामूहिक परीक्षण यानी ग्रुप टेस्ट वे टेस्ट होते हैं जहाँ पर आप बुद्धि का मूल्यांकन समूह की बुद्धि का चेक करने के लिए करते हो, यानी कि आप ग्रुप की एक तरह से टेस्ट करते हो, ग्रुप का टेस्ट लेते हो इंटेलिजेंस का। यहाँ पर क्या होता है, समूह के सभी व्यक्तियों को एक ही आदेश या इंस्ट्रक्शन जो होती है वो एक साथ दी जाती है। यहाँ पर again verbal and non verbal में डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। वर्बल टेस्ट के कुछ एग्जाम्पल हैं ग्रुप वर्बल टेस्ट के, जैसे सैनिक अल्फा टेस्ट, सेना सामान्य वर्गीकरण टेस्ट, टर्मन सामूहिक टेस्ट या फिर Terman group test. Non verbal test के एग्जाम्पल है army beta test, Raven's progressive test and Cattell संस्कृति परीक्षण, कैटल्स कल्चर फ्री टेस्ट। तो ये थे individual test and group test के कुछ एग्जाम्पल्स, प्लस ये होते क्या हैं।
नेक्स्ट देखिए, आप बताओगे कि uses of intelligence Test, हम intelligence Test का यूज़ कहाँ कहाँ पर कर सकते हैं। फर्स्ट यूज़ है शिक्षा में लाभ, एजुकेशनल यूजेस। बिल्कुल हम बच्चे का intelligence Test करके उनको डिफरेंट डिफरेंट फील्ड में यूज़ कर सकते हैं, जैसे कोर्सों का चुनाव करने में सिलेक्शन ऑफ कोर्सेज, विद्यार्थियों का चुनाव करने में selection of pupil to school, छात्रवृत्ति देने में, मान लीजिए हमें बच्चों को स्कॉलरशिप्स देनी है मेरिट बेस पर, तब भी आप intelligence Test करते हो। सफलता की भविष्यवाणी, प्रेडिक्शन ऑफ सक्सेस, यानी कि बच्चे का आप intelligence Test करके ही अनुमान लगाते हो, प्रेडिक्शन करते हो कि बच्चा फ्यूचर में कैसा परफॉर्म करेगा। सेकेंड यूज़ है व्यावसायिक निर्देशन में उपयोग, यूज़ इन वोकेशनल गाइडेंस। बच्चे की इंटेलिजेंस के बेस पर ही आप बच्चों को फ्यूचर के लिए वोकेशनल गाइडेंस दे सकते हो। सैनिक नौकरियों में उपयोगिता, use in army series, army series services, sorry services में भी आप इसका यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट है उद्योग में उपयोगिता, यूज़ इन इंडस्ट्री, इंडस्ट्री में यूज़ किया जा सकता है, रिसर्च में यूज़ किया जा सकता है। नेशनल लेवल पर, यानी कि intelligence Test के काफ़ी जगह पर ऑलमोस्ट जो सभी फील्ड है लाइफ की, वहाँ पर आप intelligence Test का यूज़ कर सकते हो। intelligence Test के characteristics क्या-क्या होते हैं? सो फर्स्ट है विश्वसनीयता, यानी जो भी आप स्टूडेंट का intelligence Test करते हो उन टेस्ट के एक ही रिजल्ट आते हो जिसको रिलायबिलिटी कहा जाता है। इसको एग्जाम्पल से समझिएगा। मान लीजिए मेरे पास दस स्टूडेंट हैं, जब मैं उनका टेस्ट लूँगी, मान लीजिए मैंने उनको कोई टॉपिक पढ़ाया और then मैं उनका intelligence Test करती हूँ कि बच्चों ने कितना सीखा, तो डिफरेंट डिफरेंट टाइम्स ऐसा हो कि बच्चों का रिजल्ट ऑलमोस्ट सेम आए। ऐसा नहीं हो कि मैंने ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स को पढ़ाया है, किसी का बिल्कुल ज़ीरो रिस्पॉन्स आता है, किसी का बिल्कुल ही हाई रिस्पॉन्स आता है, तो ऐसा ना हो, बच्चों का जो है मैं एक एवरेज रिस्पॉन्स आए। फिर आता है प्रामाणिकता, वैलिडिटी। जो भी आप टेस्ट लेते हो वैलिड हो, प्रॉपर यूज़ करें आप उस टेस्ट का, अकॉर्डिंग टू फैसिलिटीज़ आप यूज़ करें कि जिसमें स्टूडेंट कंफर्टेबल हो। फिर आता है ऑब्जेक्टिविटी, उसकी ऑब्जेक्टिविटी होनी चाहिए। अंकन विधि, स्कोरेबिलिटी, यानी बच्चा उसमें स्कोर भी कर पाए। सक्रियता व व्यवहारिकता, यानी वो टेस्ट प्रैक्टिकली भी हो और उस टेस्ट की यूजेबिलिटी भी हो, इस तरह के आप उस बच्चे के टेस्ट सेट करोगे। फिर आता है रोचक, बच्चे बोर ना हो, इंटरेस्टिंग हो वो टेस्ट। कॉम्प्रिहेंसिव भी हो, यानी कि ज़्यादा शॉर्ट ना हो, ज़्यादा लॉन्ग ना हो। कॉम्प्रिहेंसिव का मतलब होता है कि सभी तरह के क्वेश्चन आप टेस्ट में डालोगे या बच्चों से आप जब क्वेश्चन करते हो तो डिफरेंट टाइप ऑफ क्वेश्चंस आप बच्चों से करोगे। नेक्स्ट आता है इकोनॉमिकल। इकोनॉमिकल का मतलब होता है जो भी आप टेस्ट करोगे वो प्रॉपर उसमें ज़्यादा टाइम भी ना लगे, ज़्यादा खर्चा भी आपका ना हो, तो वो इकोनॉमिकल टेस्ट हो। तो ये थे characteristics of good intelligence test. Last में हम डिस्कस करेंगे लिमिटेशन क्या होती है intelligence Test की। फर्स्ट पॉइंट है लिमिटेशन का, प्रमाणिक परीक्षणों का अभाव, शॉर्टेज ऑफ स्टैंडर्डाइज टेस्ट। कई बार क्या होता है, जो ऑथेंटिक परीक्षण होते हैं, ऑथेंटिक टेस्ट होते हैं, उनका लैक होता है, शॉर्टेज होती है। नेक्स्ट है नो रिलायबल, समटाइम्स जो intelligence Test होते हैं रिलायबल नहीं होते, कनेक्ट नहीं हो पाते सिचुएशन के साथ। नेक्स्ट आता है शुद्ध नहीं, नॉट एक्यूरेट, बिल्कुल अच्छे टेस्ट भी नहीं होते जो सारे एक तरह से प्रिंसिपल पर, उनके Characteristics पर खरे उतरे। नेक्स्ट आता है अध्यापक द्वारा पक्षपात, यानी कई बार जो है टीचर बायस्ड हो जाते हैं, पार्शियलिटी की जाती है। एंड लास्ट है अनुमान कार्य, कई बार टेस्ट में गेस वर्क ज़्यादा चलता है, अनुमान ज़्यादा हम लगा लेते हैं बजाय कि फैक्ट्स पर काम करने के। सो आई होप आपको intelligence Test समझ आया होगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।